जय हिंद, welcome to augastu learning. और आज हम लोग Current Affairs टुडे की एक नई श्रृंखला के साथ यहाँ पर उपस्थित हुए हैं, जिसका नाम है eklavya Model Awasiya Vidyalaya। यहाँ तो विद्यालय की जो बात की जा रही है उसको लेकर के आपको एक चीज बता दें कि वर्तमान में उड़ीसा राज्य एकलव्य आवासीय विद्यालय के लिए सबसे ज्यादा, मतलब उसके क्रम में सबसे ज्यादा विद्यालय वाला राज्य हो गया है। तो अभी जो बातें विद्यालय को लेकर के चल रही हैं उनमें उड़ीसा राज्य प्रथम स्थान पर आ रहा है और भारत के 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेशों में इस तरह के Eklavya Model Awasiya Vidyalaya खोले जा रहे हैं, जो विशेष रूप से जनजातियों के एडमिशन को लेकर के हैं, उनकी पढ़ाई लिखाई को लेकर के हैं और उनके रोजी और रोजगार को लेकर के हैं। तो ऐसी कौन-कौन सी बातें हैं जो शिक्षा के माध्यम से या शिक्षा मंत्रालय की तरफ से जारी की गई हैं, उन सभी बातों की परिचर्चा आज हम लोग इस मॉडल में करने वाले हैं। तो उड़ीसा के राज्य की अगर हम बात कर रहे हैं तो भारत में उड़ीसा राज्य सबसे अधिक आवासीय विद्यालय होगा जो हमारा एकलव्य विद्यालय से जुड़ा हुआ है। भारत सरकार के केंद्रीय जनजातीय कार्य राज्य मंत्री और जल शक्ति मंत्री उड़ीसा में इन स्कूलों के निर्माण की स्थिति की समीक्षा की है और कुछ स्कूल साइटों पर सामने आने वाले भूमि अधिग्रहण, वन मंजूरी, पहाड़ी इलाकों के कारण लागत में वृद्धि जैसे मुद्दों की समीक्षा की और अधिकारियों को सभी मुद्दों के निवारण करने और स्कूलों के निर्माण में तेजी लाने के भी निर्देश जारी किए गए हैं। तो 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेशों में उड़ीसा राज्य एकलव्य आवासीय विद्यालय के रूप में प्रथम राज्य अभी फिलहाल घोषित हो चुका है और उड़ीसा के लिए 87 EMRS स्वीकृत किए गए हैं, जो भारत के किसी भी राज्य के लिए सबसे अधिक है। ये उड़ीसा की सबसे बड़ी खासियत है। साथ ही अकेले मयूरभंज में 19 स्कूलों को मंजूरी दी गई है, जो भारत के किसी भी जिले के लिए सबसे अधिक है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी आदिवासी समुदायों के विकास और कल्याण के लिए प्रतिबद्ध हैं। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार की आदिवासी छात्रों के कल्याण का सपना 2024 के निर्धारित लक्ष्य तक पूरा हो जाएगा। मतलब 2022, 23, 24 तक ये आवासीय विद्यालय सभी 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेशों में खोल दिए जाएंगे। 87 से 45 स्कूलों की भूमि पूजन अब तक हो चुकी है और आज की बैठक में उड़ीसा सरकार के एसटी और एससी विकास, अल्पसंख्यक और पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग, वन पर्यावरण जलवायु परिवर्तन विभाग के वरिष्ठ अधिकारियों ने इसमें भाग लिया है ताकि उड़ीसा में एकलव्य आवासीय विद्यालय को सही रूप दिया जा सके। एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय से आदिवासी बच्चों का होगा चौमुखी विकास, ऐसी बातें की जा रही हैं। भारत जैसे विकास देश जहां अनंत विषमताएं हैं, राष्ट्र निर्माण के लिए सबको लेकर चलना किसी चुनौती से कम नहीं है।
केंद्र सरकार की सबका साथ सबका विकास की संकल्पना इन्हीं विषमताओं को मिटाने का प्रयास है। इसी क्रम में सरकार समाज के सबसे बड़े और पिछड़े तबके अनुसूचित जातियों के भविष्य के मुख्य धारा में लाने के लिए गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देने के लिए प्रयासरत है। एकलव्य आवासीय आदर्श विद्यालय इसी दिशा में एक कदम है। तो आपको बता दें, इस तरह से जो विद्यालय खोले जा रहे हैं वो चाहे हमारा यूपी हो, एमपी हो या पूर्वोत्तर के राज्य हो, इनमें सबसे पहले उन जगहों को देखा जाता है जहां पे अनुसूचित जनजातियां ज़्यादा हैं। सिर्फ उन्हीं बच्चों को यहां पे एडमिशन लिए जाएंगे ताकि जनजातीय विकास हो सके, उनको सही शिक्षा मिल सके और आगे रोजी रोजगार का प्रबंधन कर सके। इसी क्रम में एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय क्या है, इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। को उन्नीस सौ सत्तानबे अट्ठानवे में शुरू किया गया था, ये इसकी खासियत है। भारत के संविधान के अनुच्छेद दो सौ पचहत्तर एक के तहत अनुदान से एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों में स्थापित किए जाएंगे और राज्य केंद्र शासित प्रदेश अनुच्छेद दो सौ पचहत्तर एक के तहत निर्माण से मिली राशि को अपने अनुसार इस्तेमाल करने के लिए स्वतंत्र है। राज्य मंत्रालय द्वारा स्वीकृत संख्या से अतिरिक्त EMRS के भी संचालन कर सकते हैं। ये छूट राज्यों को दी गई है। अगर राज्य के पास सभी विद्यालय सुचारू रूप से काम कर रहे हैं तो राज्य केंद्र से और विद्यालयों की मांग कर सकता है, इसकी भी छूट दी गई है। क्या है एकलव्य आदर्श विद्यालय का उद्देश्य, इस उद्देश्य को भी जान लेते हैं, क्यों इस तरह के विद्यालय खोले जा रहे हैं। उद्देश्य अनुसूचित जाति के विद्यार्थियों को गुणवत्तापूर्ण माध्यम से उच्च स्तरीय शिक्षा प्रदान करना, ये इसका प्रारंभिक उद्देश्य है। इसी कारण दूर दराज के क्षेत्रों में जनजाति एसटी के छात्र न केवल उच्च व्यावसायिक शैक्षिक पाठ्यक्रम बल्कि सरकारी सार्वजनिक नौकरियों के लिए भी आरक्षण का लाभ उठाने में सक्षम हो, बल्कि शिक्षा के क्षेत्र में गैर एसटी आबादी के बराबर सर्वोत्तम अवसरों तक पहुंच प्राप्त कर सकें। EMRS में नामांकित सभी छात्रों को व्यापक शारीरिक, मानसिक और सामाजिक रूप से विकास इसका अंतिम ध्येय है और इसीलिए सरकार इस स्कूल को बनाने के लिए प्रतिबद्ध है और आने वाले 2024 तक भारत के 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेशों में इस तरह के स्कूल खोल दिए जाएंगे। सरकार का उद्देश्य देख लेते हैं। इस उद्देश्य के लिए दो अठारह उन्नीस के केंद्रीय बजट में EMRS के महत्व को समझाते हुए सरकार ने घोषणा की थी कि आदिवासी बच्चों को उनके अपने वातावरण में गुणवत्तापूर्ण सर्वोत्तम शिक्षा प्रदान करने के लिए प्रतिबद्ध है। इस जमीन पर उतराने के लिए निर्णय लिया गया कि वर्ष 2022 तक प्रत्येक ब्लॉक में जहां 50% से अधिक एसटी आबादी और कम से कम 20,000 आदिवासी जनसंख्या के अनुपात में एक eklavya model school बनाया जाएगा। तो ये इसकी मूल रूप है, कम से कम 20,000 आदिवासी जनसंख्या और 2022 तक का ये निर्धारण था और 50% से अधिक एसटी आबादी वाला वो क्षेत्र होना चाहिए, वहीं पर एक एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय होगा। ऐसी बातें सरकार के रूप में है। एकलव्य आदर्शीय विद्यालय किस तरह होंगे अन्य विद्यालयों से अलग, इसकी भी पर चर्चा कर लेते हैं। एकलव्य विद्यालय में शिक्षा प्रदान करने के अलावा स्थानीय कला संस्कृति के संरक्षण के लिए विशेष सुविधाएं होंगी। मतलब जिस राज्य में, जिस क्षेत्र में ये विद्यालय खोले जाएंगे वहां की कला और संस्कृति को सुधारने, बचाने के लिए विशेष रूप से योगदान दिया जाएगा। इन विद्यालयों में खेल कौशल विकास का भी प्रशिक्षण दिया जाएगा। ये विद्यालय बहुत हद तक जवाहर नवोदय विद्यालयों, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालयों और केंद्रीय विद्यालयों के समकक्ष होंगे। ये चीजें जानिए, जवाहर नवोदय विद्यालय, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय और केंद्रीय विद्यालयों के समकक्ष होंगे। मतलब सेंट्रल यूनिवर्सिटी के जितने भी प्रोग्राम चल रहे हैं उन्हीं के आधार पर इसे बनाया जा रहा है। कितना होता है एक विद्यालय का बजट, इसको भी देख लेते हैं। छात्रावास, स्टाफ क्वार्टर सहित स्कूल परिसर के लिए 12 करोड़ रुपए तक का खर्चा का प्रावधान है। पहाड़ी इलाकों में, रेगिस्तान और द्वीपों में 16 करोड़ रुपए तक का पहुंच सकता है। किसी भी अन्य वृद्धि को राज्य सरकार संघ राज्य क्षेत्र को पूरा करना होता है। प्रथम वर्ष के दौरान प्रति छात्र बयालीस हजार के खर्चे का प्रावधान है, जिसमें हर दूसरे वर्ष मुद्रास्फीति की आदि की भरपाई के लिए 10% की वृद्धि भी की जा सकती है। तो एक छात्र के ऊपर बयालीस हजार का खर्चा और अगले साल अगर मुद्रास्फीति होती है तो इसी में 10% और बढ़ा दीजिए, तो यहाँ पे क्या हो जाता है, छात्रों का एक सही क्रम में विकास हो रहा है। और एकलव्य विद्यालय की उपलब्धियों को अगर हम जानते हैं, योजना का ध्येय अकादमिक और पाठ्येतर दोनों होगा, मतलब कंपटीशन और एकेडमिक दोनों क्लास चलेंगी यहाँ पर, ताकि उनका समग्र विकास सुनिश्चित किया जा सके। विशेष कोचिंग, शैक्षिक पर्यटन, प्रदर्शन यात्रा, विशेष शिविरों, खेल शिविरों के माध्यम से छात्रों को ऊंचे सपने देखने और उन्हें पाने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। इन विद्यालयों में छात्रों के अकादमिक क्षेत्र असाधारण रूप से अच्छा प्रदर्शन करने के लिए हैं। इसके अलावा छात्रों ने खेल और अन्य सहपाठ्यक्रम गतिविधियों में भी उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है। तो ये बातें हैं उन विद्यालयों की जहां पे इस तरह के छात्र पढ़ रहे हैं। EMRS के कई छात्रों ने सफलतापूर्वक NEET, IIT, JEE, national law school इत्यादि जैसी प्रतियोगी परीक्षाओं को भी पास किया है और कई टॉपर्स भी इसमें तैयार किए हैं। आदिवासी क्षेत्रों के लिए यह एक बहुत महत्वपूर्ण योजना है जिसमें प्रत्येक स्कूल में 480 छात्र अध्ययन कर सकते हैं। मतलब अगर सीट की बात की जाती है तो एक एक स्कूल में अभी वर्तमान में 480 सीट होती है। इन विद्यालयों में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा पूरा ध्यान दिया जाएगा, छात्रों को सभी सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएंगी। और इसमें भारत जैसे जैसे आज़ादी के 75 वर्ष में प्रवेश कर रहा है, यह योजना आदिवासी क्षेत्रों के लिए एक नई क्रांति का भी सूत्रधार है, ये बातें बताई गई हैं।
झारखंड के सभी स्कूल विद्यालय में इसकी तीरंदाजी खेल की भी सुविधा उपलब्ध कराई गई है। मतलब खेल में तीरंदाजी, क्योंकि जनजातियों वाला स्कूल है तो यहाँ पे तीरंदाजी भी सिखाई जाती है। जब दो हज़ार सैंतालीस में स्वतंत्रता की शताब्दी वर्षगांठ भारत मना रहा होगा तो एकलव्य विद्यालयों के पूर्व छात्र हर जगह महत्वपूर्ण पदों पर आसीन होंगे और तब तक ये अपनी योग्यता साबित कर चुके होंगे। ये बातें एकलव्य विद्यालयों के लिए है। तो एकलव्य आदिवासी जो हमारे विद्यालय गठित किए गए हैं, उनके पीछे की जो मनोदशा थी वो ये था कि भारत के जितने भी आदिवासी क्षेत्र हैं, भारत की जितनी भी जनजातियां हैं, उनको भी एक नई विचारधारा में लाया जाए, उनके लिए भी शिक्षा पाठ्यक्रम की योजना बनाई गए। तो उन जनजातीय बच्चों के लिए जो शिक्षा से अछूते थे, जो दूर दूर तक शिक्षा से नहीं पा पा रहे थे, उनके लिए उन्हीं के क्षेत्र में भारत सरकार द्वारा इस तरह के एकलव्य आदर्श विद्यालय गठित किए जा रहे हैं, ताकि वहाँ के विद्यार्थियों को सही दिशा मार्गदर्शन हो सके और आगे भविष्य में वो कुछ नया रोजी रोजगार स्थापित कर सकें। तो आज Current Affairs टुडे की श्रृंखला में यहीं तक। मिलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट में नए तथ्य और नए विश्लेषणों के साथ। तब तक के लिए augastu learning की तरफ से जय हिंद, जय भारत।